Black board में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ class 11th biology के chapter breathing and exchanges of gas, मतलब श्वसन और गैसों का विनिमय का छठा लेक्चर आप डिस्कस करेंगे। अगर आप इस लेक्चर का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली हमारे इस Telegram channel को ज्वाइन करिए। वहाँ से आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आने वाले सभी लेक्चर्स का pdf free of cost download कर सकते हैं। और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे इलेवन ट्वेल्थ के साथ साथ विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के अलग-अलग विषयों के भी समय-समय पर अपडेट्स आते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। हिंदी होता है श्वसन की क्रियाविधि। मतलब समझेंगे कि श्वसन किस तरीके से हमारे शरीर में संपन्न होता है, कौन-कौन सी क्रियाएं होती है और इसके लिए जिम्मेदार कारक कौन-कौन से होते हैं। ठीक, अच्छे से समझेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा भी लगेगा। पहला पॉइंट है the inflow and outflow of air between atmosphere and alveoli of the lungs is called breathing, which is affected by the expansion and contraction of lungs. Hindi होगा वायुमंडल और फेफड़ों के एल्वियोली के बीच हवा का अंतःप्रवाह तथा बहिर्प्रवाह को श्वसन कहते हैं, जो फेफड़ों के विस्तार और संकुचन से प्रभावित होता है। ठीक, एक बार फिर से, the inflow and outflow, inflow मतलब सांस को अंदर लेना, आउटफ्लो मतलब गैस को बाहर रिलीज करना, of the air between atmosphere and the alveoli of the lungs is called breathing. यही तो फर्स्ट लेक्चर से हम पढ़ते आ रहे हैं कि हवा को शरीर के अंदर लेना और फिर इसको बाहर छोड़ना, ये क्या कहलाएगा? श्वसन कहलाएगा। ठीक है, और ये किस पे डिपेंड करता है? तो जो फेफड़ा आपके शरीर में है उस पे डिपेंड करता है। वो संकुचित होता है या उसमें विस्तार होता है, इस चीज़ से श्वसन आपका प्रभावित होता है। ठीक है, जैसे देखिएगा यहाँ पे एक फोटो लगाया गया है, ये डायग्राम तब का है जब हवा जो होता है वो बाहर निकलता है अपने शरीर से। ठीक, इस केस में जो हमारा ये डायफ्राम होता है, डायफ्राम क्या होता है? तो एक स्ट्रक्चर है जिसपे आपका पूरा पूरा ये टिका हुआ होता है, कह सकते हैं लंग्स का जो एक बेस होता है वो तो बिल्कुल नॉर्मल स्टेज में है। लेकिन जब हम सांस ले रहे थे, हवा हमारे शरीर के अंदर आ रहा था, उस केस में देखिए कि इसके शेप में चेंजिंग हो जाता है और यहाँ कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलती है। तो इसीलिए कहा गया है कि डायफ्राम या लंग्स के साथ कह सकते हैं, लंग्स का सिकुड़ना और उसका विस्तार होना श्वसन को प्रभावित करता है। ठीक है, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रीदिंग इन्वॉल्व्स टू स्टेजेस, मतलब श्वसन में दो चरण सम्मिलित होता है। पहला है इंस्पिरेशन और दूसरा है एक्सपिरेशन। ठीक है, ये इंस्पिरेशन मतलब होता है अंतःश्वसन और एक्सपिरेशन मतलब होता है निःश्वसन या बहिर्श्वसन। ठीक है, मतलब दो प्रक्रिया है, एक बार जब हवा आपके शरीर के अंदर गया और एक बार जब आपके शरीर से बाहर निकला। तो इसलिए लिखा गया है कि ब्रीदिंग के दो स्टेज होते हैं, दो चरण होता है, एक अंतःश्वसन का होता है और दूसरा निःश्वसन का होता है। ठीक, क्लियर है? अब एक ही करके पढ़ेंगे कि यह अंतःश्वसन क्या होता है और ये निःश्वसन क्या होता है। चलिए शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है इंस्पिरेशन। ठीक है, इसमें पहला पॉइंट है atmospheric air drawn in. Hindi होता है वायुमंडलीय वायु को अंदर खींचना। जो अंतःश्वसन होता है या इंस्पिरेशन होता है, इसका मतलब क्या है कि जो वायुमंडल में हवा है उस हवा को शरीर के अंदर खींच लेना। ठीक है, दूसरा है it includes muscle contraction and is an active process consuming mechanical energy. Hindi है इसमें मांसपेशियों में संकुचन होता है और यह एक सक्रिय प्रक्रिया है जो यांत्रिक ऊर्जा का खपत करता है। अब देखना, बायो के टर्म में कोई भी प्रक्रिया दो प्रकार की होती है, एक एक्टिव और दूसरा पैसिव। सक्रिय और दूसरा होता है पैसिव वाला। सक्रिय जो प्रक्रिया होता है, एक्टिव प्रोसेस होता है, इसमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, जबकि जो निष्क्रिय होता है उसमें एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है। तो याद रखेंगे, ये एग्जाम में सीधे-सीधे पूछ दिया जाता है कि जो ब्रीदिंग होता है, ब्रीद इन होता है, मतलब शरीर में हवा को बाहर से लेना, ये एक एक्टिव प्रोसेस है, इसमें जो यांत्रिक ऊर्जा होता है उसकी ज़रूरत होती है। और इसमें मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो मांसपेशी होता है उसमें संकुचन होता है। हिंदी इस तरीके से है, इसमें मांसपेशियों में संकुचन होता है और यह एक सक्रिय प्रक्रिया है जो यांत्रिक ऊर्जा का खपत करता है। ठीक, याद रहेगा दो चीज़ कि इसमें मांसपेशियों में संकुचन होता है जब सांस से हवा अंदर लेते हैं, और साथ ही में इसमें ऊर्जा का भी खपत होता है।
दूसरा है, it takes place when the pressure within the lungs become less than the atmospheric pressure. Hindi होगा, यह तब होता है जब फेफड़ों के भीतर का दबाव वायुमंडलीय दबाव से कम हो जाता है। ठीक, सिंपल बात है। एक कॉमन सेंस यूज करेंगे तब भी हमको पता चल जाएगा कि जो हवा बहता है, फ्लो ऑफ एयर होता है, वो उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ होता है। ठीक है, मान लेते हैं कि ये एक एरिया है हाई प्रेशर का और ये एक एरिया है लो प्रेशर का। ये उच्च दबाव वाला क्षेत्र है और ये निम्न दबाव वाला है। तो हवा कहाँ से कहाँ जाएगा? तो इस उच्च वाले से इस निम्न वाले की तरफ हवा का बहाव होगा। समझ गए ना? तो अगर अब यहाँ दो चीज़ें, एक तो हमारे शरीर का बाहर का वायुमंडल है और दूसरा हमारा फेफड़ा है। तो अगर हवा वायुमंडल से फेफड़ा में जा रहा है, एटमॉस्फेयर से लंग्स में जा रहा है, इसका मतलब किसका दबाव ज़्यादा है? तो सिंपल बात है, एटमॉस्फेयर का ज़्यादा है। किसका दबाव कम है? तो हमारे लंग्स का कम है, क्योंकि जिसका दबाव कम होता है उधर हवा जाता है, तो लंग्स का कम है दबाव, इसीलिए जो हवा है वो वातावरण से कहाँ जा रहा है? तो हमारे शरीर के अंदर जा रहा है। इसको फिगर समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ देखिए, ये है एयर ड्रॉन इन, मतलब जब हवा शरीर के अंदर जाता है तब। इस केस में यहाँ जो आप डायफ्राम देख रहे हैं ना, इसमें संकुचन कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है और यही कारण होता है कि जब ये कॉन्ट्रैक्शन होता है तो दबाव क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और जब दबाव कम होगा तो बाहर से हवा हमारे शरीर में आना शुरू हो जाएगा। ठीक, ये दूसरा केस है जब हवा हमारे शरीर से बाहर निकलता है, तो उस केस में जो डायफ्राम है आप देख सकते हैं कि अपने नेचुरल कंडीशन में चला गया था, इस वजह से यहाँ से जो हवा था वो बाहर की ओर शरीर से निकाल दिया गया। यहाँ देख सकते हैं एक और फिगर लगाया गया है कि जब हवा फेफड़ा में प्रवेश करता है, देख रहे हैं ना, तो उस केस में ये जो डायफ्राम है ना, ये वाला, ये क्या होता है, संकुचित होता है। संकुचित होने से क्या होगा, तो इसका क्षेत्रफल बढ़ेगा और क्षेत्रफल बढ़ेगा तो इधर दबाव कम होगा और दबाव कम होगा तो बाहर से हवा इसमें आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, इसी चीज़ को वहाँ बताया गया था। अच्छे से समझ लीजिएगा, जब हवा शरीर में अंदर कब जाता है, जब डायफ्राम संकुचित होगा और इस लंग्स का जो क्षेत्रफल होगा, सॉरी आयतन होगा, वो बढ़ेगा। ठीक ना। इसको समझने का एक और तरीका है, आप अभी पढ़ते समय ही लेक्चर देख रहे हैं ना, तभी अपने सीने पे हाथ रखिए और सांस लीजिए ज़ोर से और फिर सांस छोड़िए, आपको पता चलेगा कि ये सेम टू सेम प्रोसेस जो वहाँ हो रही है उसी चीज़ को यहाँ लिखा गया है। ठीक ना। आगे बढ़ते हैं।
अगला कह रहा है during inspiration the diaphragm and some of the intercostal muscle contract. Hindi है, अंतःश्वसन के दौरान डायफ्राम तथा कुछ इंटरकोस्टल मांसपेशियां सिकुड़ जाती है। जी हाँ, जैसे यहाँ आपने देखा था ना कि संकुचित होता हुआ डायफ्राम देख रहे थे, तो इसी चीज़ को लिखा गया है कि कुछ मसल्स और डायफ्राम क्या होता है, तो सिकुड़ जाता है। अगला है an increase in pulmonary volume decreases the interpulmonary intrapulmonary pressure, so fresh air enters through nose and reaches the lungs. Hindi होगा, पल्मोनरी आयतन में वृद्धि से इंट्रापल्मोनरी दबाव कम हो जाता है और ताज़ी हवा नाक से प्रवेश करती है। इसको यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। जब यहाँ पे पहले एक बार अच्छे से पॉइंट को पढ़िए, पल्मोनरी आयतन में वृद्धि होता है, जब ये डायफ्राम सिकुड़ने लगता है, सॉरी यहाँ पे डायफ्राम सिकुड़ने लगता है, तो उस केस में क्या होता है कि इसका आयतन बढ़ जाता है, और आयतन जब बढ़ेगा तो वहाँ दबाव घटेगा, और जब दबाव वायुमंडल की तुलना में कम हो जाएगा, इधर दबाव ज़्यादा हो गया है, ठीक है, और यहाँ दबाव क्या हो गया है, कम हो गया है, तो हवा क्या होगा, इस वातावरण से, वायुमंडल से शरीर में प्रवेश करना शुरू कर जाएगा क्या। इसी चीज़ को लिखा गया है कि पल्मोनरी आयतन में वृद्धि होने से इंट्रापल्मोनरी दबाव कम हो जाता है और तब ताज़ी हवा नाक से प्रवेश करती है और कहाँ तक पहुँचती है, तो फेफड़े तक पहुँच जाती है। अच्छा, अब आप में से कोई ये मत बोल देना कि सिर्फ फेफड़े तक जाती है क्या, उसके आगे नहीं जाती है। बिल्कुल उसके आगे जाती है। इस सभी प्रोसेस को भी हम पढ़ेंगे एक ही करके। यहाँ तक क्लियर है। अच्छा, दूसरा फिगर जो यहाँ पे है, ये था जब शरीर में हवा अंदर आ रहा था तब का था, और ये जो है जब शरीर से हवा क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है। बाहर जा रहा है तो इसमें क्या होगा, डायफ्राम जो है वो फैलने लगेगा, तो इसका आयतन कम हो जाएगा। आयतन कम हो गया तो दबाव बढ़ गया, और दबाव बढ़ गया तो वही हवा क्या हो जाएगा, शरीर से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। क्लियर है इतना? आई होप आपको सब कुछ समझ आया होगा। Thank you for watching, thank you very much.